हेलो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल कुकिंग वित गंगा वाइब्स में और इसमें आज घर पे कैसे दूद पाड़ के पनीर बनाए और पनीर से कैसे सबजी बिनाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो देखे मैंने बरतन में थोड़ा सा नीचे पानी आड़ किया हुआ है ताकि दूद लगे लए उसके बास से फूल क्रीम दूद है इससे बहुत ही अच्छा सा पनीर निकल के रेडि हो जाएगा तो देखे मैंने बरतन में दूद निकाल लिया हुआ है उसको गैस पे पनीर थोड़ा सा खटा हो जाता है तो उससे देखे इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और इससे थोड़ा सा भी खटा भी नहीं लगेगा और धट पट पटके तयार हो जाएगा तो देखे आधी चम्मत से भी कम मैंने इसमें यह डाला हुआ है फिटकरी और देख फटके रेडी हो जाता है और बहुत ही आसान है घर पे पनीर बनाना और इससे आप चाहें तो मिठाई भी बना सकते हैं देखे पानी कितना अलव हो गया है दूद एक कम अलव हो गया है और पता नहीं क्यों ग्रीन दिख रहा है लेकन बिल्कुल यल्लो जैसे दिख रहा थ अब इसको चलिए चान के हम रेडी कर लेते हैं तो मैंने उसको रख दे हुआ है थोड़ा सा थंडा होने के लिए थंडा होगे पानी एक तरफ निखाल लेंगे और हाँ प्रेंड्स पानी को क्या करना है मैं अभी आपको बताती हूं पूरा वीडियो जरूर देखिए इसक इसे जो बर्तन में हमने दूद फाड़ा था न उसी में ठंडा पानी लेंगे और पनीर को थोड़ा सा इसमीं डीप कर देंगे और धूल दोड़ेंगे अच्छा लगेगा अच्छा हो जाएगा और थंडे पानी से तुरण गरम से निकाल के ठंडा में करेंगे न तो ये ब बहुती आसानी से 15-20 मिनट में पनीर बनके रिडी हो जाएगा थोड़ी दर के लिए इसे फ्रीज में रख दीजिए ऐसे सेट होने के बास से उसके बास से एक बाटल ले लिजिए मैं बच्चों का बाटल ही यूज कर रही हूँ और जो पनीर का पानी बचा हुआ इसको एक बाटल भरके अपना रख लिजिए ताकि आप जब भी दूर थाड़ोगे ना तो यही पानी उसमें यूज कर लेना है क्योंकि अब हर बार हम नीबू विनेगर या फ्रिट करी तो नहीं यूज करेंगे तो यह पानी अब आपको हमेसा काम आएगा जब भी पाड़ो तो इ देखे बिलकुल थोड़ा सभी नेई इसमें गुल्ट फुली नहीं है थोड़ा सभी दाना भी नहीं से कहें भी ताना नहीं और लग रहाया न बिलकुल मार्कर के जैसा पानीर और देखें मैं आपको पूरा कट करके दिखा रही हूँ इसको बहुत ही असानी से घर पे ही आप बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी सा पनीर ये बनके रेडी हो जाएगा सो देखे ये चार मतलब अलग से मैं दिखा रही हूँ आपको देखे कितना अच्छा सा पनीर बनके रेडी हो गया बिल्कुल मार्केट के जैसे पनीर आप भर पे बना सकते हो इससे आप मिठाई भी बना सकते हो कुछ भी मीठा भी बना सकते हो या पनीर की सबजी बना लो प भर पर पनीर फाड़ के दूस्से और कैसे बनाओगे यह बहुत ही आसान सी रेसिपी है तो देखिए यहां पर पनीर कितना खुबसूरत दिख रहा है और देखिए कहीं भी थोड़ा सा भी दाना भी नहीं है बस थोड़ा सा इसका ट्रिक वही है कि आप गरम पानी में जब फ देखेवेकर भी आपमे फोड़ा और बहुत आ बडू़ा थैँसा बन जांज है तो दिखाती हो लटक रसकति हो तो देखिए मैं इसको बिना अकिया अच्बूरत मृत बना रही हूँ तो ठोड़ा समय से एक चमच मलाई दाला हुआ है टमाटर मिर्चे और थोड़ा सा इसमें काजू है अब मैं यहां पे कड़ाई रख दी हूँ तेल गरम हो रहा है इसमें तड़का वही रेगुलर का है जीरा है अचवाइन है सौफ है मेथी है और तेश पत्ता और इसको जो ग्रेवी है हमारी न वो जो हमने पीस के रखा हुआ है उसको इसमें आप चाहे तो यहां पर पहले ना प्याज लॉसुन जो है उसको कट करके और इसमें एट करके उसके बास से आप इसमे यू इसके बदे गरेवी डालें तो फिर यहां पर हल्दी है क्षेस धनिया पाउडर है जीरा है और लाल मिर्च पाउडर है यही मसाले इसमें मिला लेंगे इसके बास वाद अनुसार नमक मिलाएंगे मैं इसमें जादा कुछ भी नहीं मिला रही हूं बहुत ही सस्ता बहुत ही मतलब जो घर में हमारे है उसी से यह सब्जी गुना के हम रेडी कर लेंगे अब इसको थोड़ी देर के लिए पकने देंगे और अच्छे से जब पक जाएगा ना तब इसमें पनीर हम एड़ कर लेंगे जले कि अब इसमें थोड़ा सा मिलाना है बहुत थोड़ा सा में पनीर मसाला मिला रही हूं इसमें क्योंकर मैं यहां maximum प्यक्राइबी और टमडबले तो है नहीं कि पूरने मसाला फेला लेकिन इसको मसाला भी कमी रखना है friends और इसमें पनीर हमें एड़ कर ले ना है अब देखे बहुत ही आसानी से सब्जी बनके रेड़ी हो गई थोड़ा सा इसमें कसूरी मेथि मिला लेंगे और देखिए किनी अच्छी अच्छी सी सब्जी बनके रेड़ी तो घर पे पनीर की सबजी कैसे बनाए इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ बहुत ही आसान बहुत ही युनिक तरीके से मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है तो पसंद आएगा तो लाइक, कमेंट, सेयर जरूर करिएगा चैनल पे नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और टेस्ट करके मुझे कमेंट में जरूर बताएए तो कमेंट भी जरूर करिएगा और देखिए ग्रेवी भी कितनी खुशूरत दिख रही है तो कमेंट लाइक बेल आइकन जरूर दबाएए ताकि जो भी मैं वीडियो डालती हूँ उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए और हाँ वीडियो थोड़ा सा लेट हो गया है क्यूंकि जानते ही है तब यह तिस्ट में ठीक नहीं था तो इसलिए वीडियो थोड़ा सा लेट हो गया है तो लाइक कमेंट सेर जरूर करिएगा चैनल पने तो सबस्क्राइब तो जरूर कर लीजिए और सबजी कैसी लगी पसंद आएगा तो कमेंट में मुझे जरूर बताईएगा थाइंक्यू पूरा वीडियो देखने के लिए फ्रेंट